जरा सोचिए अगर पचास ओरतों के बीच में चिला के मैं आपसे बोलूं ये कैसा घटिया मेकप करके आई हो। आप मेरी शकल भी देखना पसंद नहीं करेंगे, मेरे स्टूडियो आना तो दूर की बात है। तो इस नन्हे से बच्चे पर क्या गुजरती होगी जब टीचर पचास बच्चों के सामने चिला के उससे बोलेगी तुम्हारी किती घटिया हैंड राइटिंग है। तुम्हारे जिंदगी में कुछ नहीं हुपाएगा। क्या वो बच्चा स्कूल जाना पसंद करेगा। या जब वही टीचर चिला के बोलेगी हां सीखो कुछ राहुल, शाम देखो हर बार पास होता है और तुम कुछ नहीं होगा तुम्हारा। क्या वो बच्चा स्कूल जाना पसंद करेगा। कोई जरूरी तो है नहीं कि हर बच्चा पढ़ाई महीं अवल नमबर लाए। भै अगर मेदानता के डॉक्टरों को मैं अपना मेकप ब्रश पकड़वा दूँ क्या वो मेकप कर लिंगे। या अगर वो मुझे अपने सर्जरिकल इंस्ट्रुमेंट्स पकड़वा दें क्या मैं सर्जरी कर लूँगी। इस दुन्या में हर कोई एक खूबी के साथ पैदा हुआ है। कोई बहुत तेज दोड़ता है तो कोई बहुत बढ़िया नाचता है। कोई मेकपार्टर्स बन पाता है तो कोई लॉयर और डॉक्टर बन पाता है। हमारा काम ये है कि हम हर बच्चे की खूबी पहचाने और उसको उसी फील्ड में बढ़ावा दें। तो आईए मिलकर अपने बच्चों की ताकत बने, उनका गुरूर बने। उनकी बेजिती करने के बजए उनको प्यार और मुहबत से समझने की कोशिश करें। जिस चीज में बच्चों का इंट्रेस्ट है उन्हीं वो करने दें और फिर खुद उन्हें आसमान चूतें।